Hello friends, welcome back on Desi Cruise और आई होप आप लोग बहुत बढ़िया कर रहे होंगे। और फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है किसी भी बाइक के बारे में नहीं है, किसी भी राइड के बारे में नहीं है, और ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोग स्किप ना करें इस वीडियो को और पूरा देखें। ये वीडियो खासकर उन लोगों के लिए है जो अपना यूट्यूब चैनल चलाते हैं या फिर अपना शुरू करने वाले हैं। और एक मेरा बहुत ही वियर्ड सा और बहुत ही हॉरिबल एक्सपीरियंस रहा है बीते इस दो से तीन दिन के बीच में, जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं। और ये जो पीछे आप चैनल देख रहे हैं यानी Desi Cruise DC, ये चैनल सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को it was hacked, और कैसे फिर वापस आया मेरे पास में और क्या पूरा का पूरा प्रोसेस हुआ वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और रियली मीन्स जब मेरे पास मैसेज आया और ये सब हुआ तो मैं बहुत शॉक्ड हो गया इस चीज़ को लेके। और बहुत मतलब सेवनटीन्थ के आफ्टरनून से लेके कल रात के 11:30 तक आप समझ सकते हो कि अगर आपकी पूरी मेहनत है, यानी कि आप डेढ़ साल आपने मेहनत किया है किसी चीज़ पे और अपना सब्सक्राइबर काउंट बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन चैनल पे व्यूज़ हैं, मतलब अच्छे व्यूज़ हैं, no doubt half of million से ऊपर व्यूज़ हैं और सब कुछ आपका सेटअप है, यानी आप वीडियो वीडियोस डाल रहे हैं और चल रहा है। उस बीच में सडनली ऐसा हो जाए कि ये चैनल आपके लिए उतना ही पराया हो जाए, यानी कि जैसा कि दूसरों के लिए है, यानी मैं भी इसको सिर्फ वॉच कर पा रहा था लेकिन इसके अंदर कुछ भी नहीं कर पा रहा था, ना कोई एक्सेस हो पा रहा था मेरा, ना कुछ, और बस मैं दूर से देख पा रहा था कि हाँ यार ये मेरा चैनल था। और सत्रह से लेके बीस के बीच में हर दिन ये सोच रहा था कि यार अब ये चैनल में भी ना मिले, क्योंकि जो प्रोसेस था, कई चीज़ें जब मैंने जब कैसे मिला मुझे मैं पूरा बताऊंगा, लेकिन बीच में मैंने मैं सोचा कि यार अब तो ये मिलने से रहा, फिर क्या करना है। मैंने सोचा चलो कोई बात नहीं, अब एक 2.0 वर्जन शुरू करेंगे और फिर से स्टार्ट विद स्क्रैप, और स्क्रैप से शुरू किया जाएगा। बस ये था कि मुझे लगा यार इसमें पूरा इतना तक पहुंचने में वन एंड हाफ ईयर्स लगे तो हो सकता है आगे भी उतना ही लगे, बट uh, फिर भी मैंने मतलब सोचा कि कोई बात नहीं, दो चार पाँच दिन और देखूंगा और नहीं तो 2.0 शुरू करूंगा Desi Cruise का। लेकिन I was lucky कि मेरा चैनल मिल गया, और क्या प्रोसेस हुआ मिलने का और कितना टाइम लगा और किस तरह से फॉलो अप करना पड़ा, ये सब चीज़ों के बारे में बात करूंगा मैं और आपको बताऊंगा कि कितना आप सावधान रहे कि आपका चैनल हैक ना हो। और ये ज़रूर है कि यार जब हैक्ड होता है, मतलब एक तो पता नहीं क्यों कोई चैनल को हैक करता है, क्या रीज़न है पता नहीं, लेकिन आपके लिए बहुत ही, आपकी जो लोग भी जो क्रिएटर्स हैं उनके लिए यार ये बहुत बड़ा इशू हो जाता है कि यार इतनी मेहनत करते हैं और आप दिन रात एक करते हो, और ख़ासकर जब आप फुल टाइमर नहीं हो, जॉब भी करते हो, उसके साथ साथ अगर इस चीज़ पे आप फोकस करते हो तो कितना एफर्ट आपको लगाना पड़ता होगा।
ये यू कैन अंडरस्टैंड दिस. दूसरी बात की है कनेक्ट। आपका चैनल है, वन एंड हाफ ईयर से आप रन कर रहे हो, कितने सब्सक्राइबर ऐसे होते हैं जिनको आप पर्सनली जानते हो, फिर से स्क्रैच से शुरू करना, कुछ भी मतलब ऐसा नहीं कि आप उनसे दोबारा कनेक्ट कर पाओ। और uh, मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, मेरा जो कमेंट होता है लगभग अभी तक, और आगे भी कोशिश होगी कि कितना भी हो जाए सबके लिए कमेंट ज़रूर हो। जो लोग भी मुझे इंस्टा पे फॉलो करते हैं या कभी पिंग करते हैं, फॉलो नहीं करके अगर पिंग भी करते हैं तो रिप्लाई उनको मैं ज़रूर से ज़रूर देता हूँ। और uh, सब कुछ यार, ये सब जब ये चैनल जब गया तो मुझे लगा कि यार सब कुछ आई लॉस्ट एवरीथिंग, और अब जिनसे भी मेरा कनेक्ट होता है उनसे नहीं हो पाएगा। कई लोगों को मैं पर्सनली जानता हूँ और कितने सब्सक्राइबर हैं, बहुत सारे हैं जिनको मैं पर्सनली जानता हूँ, और मुझे लगा कि यार सबसे एक कनेक्शन लॉस्ट हो चुका है, एक कनेक्शन जा चुका है। तो मैं परेशान था इन सब चीज़ों को लेके, और कैसे एग्जैक्टली हुआ और कैसे क्या हुआ उस बारे में बात करते हैं कि कैसे चैनल मेरे पास से गया और क्या हुआ एग्जैक्टली, उस स्टोरी पे आते हैं सबसे पहले, और फिर मैंने कैसे इसको वापस लिया इस पर भी आते हैं, और कैसे गया मेरे पास से उस बारे में भी बात करेंगे। तो इस चैनल के जाने की जो शुरुआत होती है वो होती है सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को मॉर्निंग में। मैंने एक वीडियो डाली थी इसकी, जो कि आपको एट ओ क्लॉक पे आया होगा, आज़ादी का जश्न करके था, आज़ादी का अमृत महोत्सव। ये मैंने जो है शेड्यूल करके छोड़ दिया था और ये आपको वीडियो एट ओ क्लॉक पे पब्लिश हो गई थी। सब कुछ सही चल रहा था। फर्स्ट कमेंट जो है एक अपने संदीप भाई उनका आया था, और पर्सनली मैं उनसे बहुत कनेक्टेड हूँ, तो उनका कमेंट आया था, उस पर मैंने रिस्पॉन्ड भी किया था। उसके बाद सब कुछ सही चल रहा था। उसके बाद होता है जो भी क्रिएटर होते हैं वो अपने चैनल को टाइम टू टाइम थोड़ा बहुत देखते रहते हैं कि कितना चल रहा है, क्या व्यूज़ है नहीं है, वो सबका यही काम है, क्या सब्सक्राइबर हुए नहीं हुए, सबका यही काम है, ज़रूर देखते हैं। मैं भी देखता हूँ। उसके बाद क्या हुआ कि टू थर्टी पे कि your password got changed one hour before. तो मुझे लगा कि शायद ऐसे ही कुछ होगा, मतलब एक फेक कुछ आया होगा ऐसे मैसेज। मैंने क्लिक किया तो देखा कि मेरा लॉगिन हो नहीं रहा है। मैं लैपटॉप से किया, नहीं हुआ, मोबाइल से करके पहले देखा था, नहीं हुआ, लैपटॉप से किया, नहीं हुआ, सब जगह आया पासवर्ड गॉट चेंज्ड। अब मैं पासवर्ड करने के लिए किया तो देख रहा हूँ कि यार वहाँ पर जो बैकअप में जो दिया हुआ है टू वे जो स्टेप वेरिफिकेशन होता है, वहाँ मेरा मोबाइल नंबर चेंज है, वहाँ मेरा जो है आपको जो बैकअप ईमेल है वो भी चेंज है, यानी कि सब कुछ चेंज। मेरे पास है चैनल का कोई भी एक्सेस नहीं। और मैं इसको हर तरह से करके देख लिया कि यार क्यों ऐसा हो रहा है, कुछ भी पता ही नहीं लग रहा था कुछ। फिर आ, मैंने देख, मुझे लगा कि यार, और एक बहुत अजीब सा वियर्ड सा चीज़ हुआ कि मेरे घर में जितने भी फ़ोन थे, जितने भी स्मार्टफोन थे, वो सब के सब उसी समय जो है बंद हो गए सडन। ये मेरे लिए बहुत वियर्ड सा चेंज हुआ। एक तो अपडेट हुआ, मतलब जो एंड्रॉयड अपडेट होता है वो हुआ साथ में, लेकिन मेरे पास जो दो फ़ोन है वो दोनों के दोनों जो है शट डाउन हो गए। शट डाउन हो गए एक साथ। जैसे मैं जब इसको कर रहा था, देख रहा था कि चैनल का क्या है, मेरा फ़ोन हुआ शट डाउन, उसके बाद मेरा फ़ोन हुआ शटडाउन, दूसरा फ़ोन भी शटडाउन हो गया, यानी दोनों फ़ोन जो है वो शटडाउन हो गए। अब कुछ भी मतलब मैं उसको कर रहा हो नहीं रहा है, बंद फ़ोन पड़ा हुआ, तो मुझे लगा पता नहीं क्या हुआ, और फाइंड माई डिवाइस करके आ रहा था ऐसे फ़ोन में, और उसके बाद देखा कि दोनों फ़ोन जो है शटडाउन हो गए। दोबारा ऑन किया तो देख रहा हूँ कि पूरा का पूरा डेटा उसमें से गायब है, कुछ भी नहीं आ रहा है उसमें, और बहुत सारी चीज़ें जा चुकी हैं, फ़ोन बिल्कुल फ्रेश, बिल्कुल न्यू उसमें आ गया है। अब मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था, मैंने कहा कि चलो इसको मैं देखता हूँ। फिर मैंने जो है दोबारा क्या किया कि यूट्यूब पे जाके सर्च करना शुरू किया कि चैनल अगर Hacked हो जाए तो क्या होता है। तो बहुत सारे क्रिएटर्स हैं, उनकी वीडियोस मैंने देखी, एक मनोज डे भाई है उनका देखा, टेक्निकल इसरार है उनका देखा, और भी दो तीन मैंने चैनल्स देखे। और फिर जानने की कोशिश की कि यार जब ये हो तो गया ही, अब आएगा नहीं आएगा कुछ भी पता नहीं है, तो करना क्या है अब, इसके लिए नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। और फ्रेंड्स रिक्वेस्ट है कि आप जो है स्किप मत करना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहा हूँ। और कई लोगों का चैनल तो यार सुबह हुआ है शाम में आ गया, या शाम में हुआ है एक दिन बाद आ गया, लेकिन मेरा तीन दिन लगा। तो you can imagine कि तीन दिन का वो जो हॉरिबल सीन होता है कैसा रहा होगा, और परेशान कितना आदमी होता है। परेशानी आपको चेहरे पे भी झलकने को मिल जाएगी, मतलब कि वो चीज़ होती होती है कि आप परेशान हो जाते हो कि यार ऐसा क्या हुआ। परेशानी इस बात की होती है जो मैंने आपको बताया कि आपकी मेहनत जो आपने इतने सालों में की, और प्लस खोने का वो डर, यानी कि आपके जो सब्सक्राइबर जिनसे आपका पर्सनल कनेक्ट है, सब कुछ है, वो सब्सक्राइबर आपसे बिल्कुल जा चुके हैं, आपको मिलने वाले नहीं है, कुछ नहीं, आपका चैनल जो आपका था उस पर आपका कोई हक नहीं है। तो ये सब परेशानी थी, मेरे साथ भी थी। तो मैंने जब यूट्यूब वीडियो देखना शुरू किया, जब Hacked हो गया उसमें ठगेश का भी देखा, मनोज डे है उनका भी देखा, सबका देखा कि मनोज डे ने बताया है कि कैसे क्या, और वो उन्होंने बहुत अच्छे से बताया, नो डाउट बहुत सिंपल वे में बहुत अच्छे से, he is very nice person, बहुत अच्छे से उन्होंने बताया। और इन सब के बीच में मैंने क्या किया था कि गूगल को एक ईमेल कर दिया था अपने दूसरे भी ईमेल आईडी से कि, कि मेरा यूट्यूब चैनल Hacked हो गया है और इस जीमेल आईडी के साथ में एसोसिएटेड है, और अभी उसके लिए क्या करना है, मैंने उनको एक ईमेल कर दिया। उसके बाद जो है मैंने देखना शुरू किया कि यूट्यूब पे क्या अपडेट्स हैं। तो मैंने जब मनोज डे का देखा या टेक्निकल इसरार भाई का देखा या फिर और भी ठगेश का देखा, तो एक चीज़ समझ में आ गई मुझे कि बेस क्या है, कहाँ से आप इसको वापस ले सकते हो। लेकिन फिर भी कई बार होता है कि गारंटी नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है कि जब आपसे गूगल क्वेश्चन करता है, हो सकता है आपके पास में आंसर नहीं हो उस चीज़ का, या वो किस वे में ले ये भी मतलब मुझे नहीं पता था। तो मेरे लिए मतलब ये जो है पूरा का पूरा जो टाइम था वो बहुत ही ज़्यादा मतलब हॉरिबल था। और ये सिचुएशन ऐसी थी कि ये Desi Cruise DC मेरे लिए भी उतना ही अजनबी हो गया था जितना आप लोगों के लिए, यानी कि आप देख सकते हो, मैं भी देख रहा था लेकिन एक्सेस नहीं कर सकता था। एक अच्छी बात यह हुई थी कि चैनल पे कहीं से भी जो है जिसने हाइक जिसने भी हैक किया था इसको, उसने कुछ चेंज नहीं किया था, और ना मैंने ज़्यादा टाइम दिया चेंज करने का, क्योंकि मैंने तुरंत ही जब देखा वीडियो तो उसमें देखा कि आप क्या कर सकते हो, आप ट्विटर से आप ट्विटर से यूट्यूब को मैसेज सेंड कर सकते हो या उनसे उनको टैग करके रिक्वेस्ट कर सकते हो कि मेरा ये चैनल है और वो Hacked हो गया। मैं सब आपको दिखाता हूँ मैंने क्या क्या किया था। तो उनको आप यहाँ पे टैग करो और उनको डालो कि हाँ मेरा ये ऐसे ऐसे हो गया, आप अपना एक ऑल्टरनेट जो ईमेल आईडी दो, उसके बाद वो आपसे कनेक्ट करते हैं पर्सनल डीएम में जाके। तो मैंने फिर जो है नेक्स्ट स्टेप वही किया, फिर जाके मैंने ट्वीट किया, टैग किया यूट्यूब इंडिया को, क्रिएटर्स को और यूट्यूब सबको मैंने टैग किया उसमें। और टैग करने के बाद मनोज डे भाई है उनको भी टैग कर दिया मैंने। तो टैग करने के बाद मैंने क्या किया कि फिर क्या वेट करने का था, थोड़ी देर बाद मेरे पास में यूट्यूब का रिप्लाई आया कि आप जो है हमें डीएम करो। मैंने उनको डीएम किया और उसके बाद जो और कैसे स्टेप हुआ वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। और डीएम किया मैंने वो, उसके बाद उन्होंने जो मुझे ऑल्टरनेट ईमेल पे कनेक्ट किया मेरे साथ। एक अच्छी चीज़ उन्होंने की कि इस अकाउंट को डिसेबल कर दिया। तो अगर आप देखते हो, अगर आपने किसी ने भी जब लॉगिन किया होगा, देखा होगा, तो मेरा जो आइकॉन आता था यहाँ पे, आइकॉन आता था, वो यहाँ पे आइकॉन जा चुका था। मैंने अभी आइकॉन चेंज किया है क्योंकि वो पहले वाला आइकॉन मुझे अब मैं उसको कर नहीं पा रहा, तो मैंने आइकॉन चेंज किया जाके। और यहाँ पे आइकॉन नहीं आ रहा था, Desi Cruise ज़रूर आ रहा था लेकिन आइकॉन यहाँ पे ब्लैंक हो गया था, कुछ भी आइकॉन नहीं था। तो यहाँ पे आइकॉन चेंज था, बाकी मेरा कोई भी एक्सेस नहीं था, कुछ भी नहीं था। सेम मेरे लिए भी चैनल बिल्कुल अजनबी था। और सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ट्विटर पे जाके मैंने क्या ट्वीट किया और मेरे को क्या रिप्लाई आया यूट्यूब से। सबसे पहले वो दिखाता हूँ, उसके बाद की आगे के जो, उसके बाद आगे का जो प्रोसेस है वो दिखाता हूँ। आप एक भी स्टेप मिस मत करना क्योंकि ये सब उन क्रिएटर्स के लिए हैं और बहुत हेल्पफुल है जिनका भी चैनल यार भगवान ना करे, खुदा ना खास्ता कभी भी हैक हो जाए और आपकी पूरी मेहनत चली जाए। क्योंकि जब यूट्यूब जब गूगल से भी जब रिप्लाई आता है ना, जब एक रिप्लाई मेरे पास आया कि हम कोई गारंटी नहीं देंगे कि आपको चैनल मिलेगा कि नहीं मिलेगा, तो थोड़ा सा डर और ज़्यादा हो जाता है, ऐसा हो तो कितनी प्रॉब्लम होती है। तो सबसे पहले मैं ट्विटर का दिखाता हूँ आपको कि क्या मैंने ट्वीट किया था और उसके बाद जो है क्या उनका रिस्पॉन्ड आया और कैसे फॉलोअप हुआ। सो तो चलिए ट्विटर देखते हैं पहले। और ये मेरा ट्विटर अकाउंट है जिसके थ्रू मैंने जो है यूट्यूब को टैग किया था और मैंने उनको जो है रिक्वेस्ट करी थी कि ऐसे ऐसे मेरा चैनल जो है Hacked हो गया है और और फिर उन्होंने जो है मुझे रिप्लाई किया था। और ये देखो मैंने उनको लिखा था कि मैं YouTube channel Desi Cruise D C V three thousand plus subscriber it got hanged. हालांकि देखो हैंग लिखा है, इतना आदमी परेशान हो जाता है कि Hacked की जगह हैंग्ड लिख दिया है, फिर भी मेरा रेजोल्यूशन हो गया था। और क्योंकि मैंने उसके बाद दोबारा से एक उनको जो है दोबारा से इस पर लिख दिया था, ऐसा ना हो सोचे कि हैंग्ड हो गया। तो इस तरह से हो जाता है कि यार आपको ना क्या करना है क्या नहीं, आप बिल्कुल ही अपने दिमाग से आउट हो जाते हो उस समय। लेकिन फिर भी मैंने जो है इनको टैग किया था यहाँ पे यूट्यूब इंडिया, यूट्यूब और यूट्यूब क्रिएटर्स को। और सेकंड जो है मैंने उनको अपना ईमेल आईडी और ये सब दिया था। और उनका एक फॉर्म भरना होता है, वो फॉर्म के लिए फिर मैंने उनको किया था चैनल हाईजैकिंग यहाँ पे मैंने लिख दिया था और करंट ईमेल आईडी और ये सब जितना भी था उनको मैंने सब कुछ लिख के भेजा था। इसके साथ साथ एक चीज़ और कि आप ना अपने चैनल की जो आईडी होती है ना वो ज़रूर जो है अपना अपने पास में ज़रूर रखा करें, जो कि आपको फ्यूचर में काम आती है।
और मुझे अभी भी ये चीज़ आपको बताते समय दिख रहा है कि ये हैंग्ड हो गया था, जबकि Hacked था। तो ये होता है कि आपका दिमाग कितना काम करता है उस समय, ये बहुत बड़ी बात होती है। हालांकि आप इसको पॉज करके देख लेना, एग्जैक्टली ऐसा जो है मैंने उनको लिखा था। और उसके बाद जो है उनका रिप्लाई आता है कि आप जो है हमें डीएम करें, और कैसे कैसे क्या है वो प्रोसेस भी मैं आपको दिखाता हूँ। और फ्रेंड, जैसे ही मैंने ट्विटर पे यूट्यूब को बताया कि मेरा चैनल जो है Hacked हो चुका है, तो उसके बाद उनका एक रिप्लाई आता है जो कि होता है sorry to hear that, follow our handle at YouTube and we will be able to DM you the info you need. यानी उन्होंने मुझे ये बोला है कि हमारा जो टीम यूट्यूब है उसको आप पहले फॉलो करो, वहां से हम आपको डीएम कर पाएंगे। तो फिर मैंने उनको रिस्पॉन्ड किया श्योर थैंक यू. और इस तरह से जो है जो प्रोसेस है वो शुरू हुआ और ये सब कुछ हुआ सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त को। आप देख सकते हो ये पूरा का पूरा जो है एक थ्रेड चला आ रहा है। और ये जिस तरह से शुरुआत हुई, यानी मैंने उनको ट्वीट किया, उसके बाद उनका रिस्पॉन्ड आया और यहाँ से फिर जो है सबसे पहले मैंने जो काम किया वो ये किया कि टीम यूट्यूब को ट्विटर पे फॉलो किया। फॉलो करने के बाद ही वो मुझे डीएम कर सकते हैं। तो फॉलो करने के बाद क्या हुआ वो मैं आपको दिखाता हूं। तो यहां मैंने फॉलो कर लिया किसको, तो एक मैंने कर लिया टीम यूट्यूब को और दूसरा जो है टीम यूट्यूब इंडिया को। मुझे जो फॉलो करके जो डीएम करवाने का था वो था टीम यूट्यूब, तो मैंने इसको फॉलो किया, यानी अब मैं फॉलोइंग में आ रहा है। और उसके बाद उनका जो पहला रिप्लाई आया वो मैं आपको दिखाता हूं। तो उनका सबसे पहला जो रिस्पॉन्ड आता है, आप ये देखो सात बज के पैंतीस मिनट पे शाम में सेवनटीन्थ का, यानी बुधवार के दिन का, कि वो मुझे फॉलो अप करने के लिए बोलते हैं कि आप जो है सो पहले वो पूछते हैं मुझसे कि do you still have access to the email address associated with your channel, if so you can reach out to our creator support team directly by logging into your account and completing this form. तो एक फॉर्म ये देते हैं, इस फॉर्म को जो है आप जब फिलअप करते हैं उसके बाद ही एक्सेस के लिए करते हैं। लेकिन मेरे साथ क्या था, मैंने उनको लिखा कि नहीं, I can't access my YouTube email account as password and backup mobile and email both got changed. तो मैंने उनको लिखा था कि मेरा ये सब कुछ चेंज हो चुका है और फिर मैंने उनको अपना एक ऑल्टरनेट ईमेल आईडी प्रोवाइड कराया। उस ईमेल आईडी के बेस पे वो उसको एक्सेस दे देते हैं, उस जो प्रोवाइडेड ईमेल आईडी होता है, यानी वो आपका मोड ऑफ कम्युनिकेशन, वो सेकेंडरी जो आपका ईमेल आईडी होता है वो होता है। तो इस तरह से है, एक फॉर्म दिया उन्होंने, फॉर्म कैसा होता है वो भी मैं आपको दिखाता हूं ओपन करके। फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का फॉर्म आपको यूट्यूब जो है भेजता है। आप जब आप चैट करते हैं उसके साथ, जब आपको डीएम करता है डायरेक्ट आपके ट्विटर पे, तो इस तरह का फॉर्म होता है जो आपको भेजता है और आपको अपना first name, last name, contact email address और इसके अलावा और भी चीज़ें आपको बतानी होती है, जैसे कि आपका चैनल आईडी। तो चैनल आईडी आप ज़रूर अपना ध्यान रखा करें।
तो जैसे ही आप ये सब डिटेल्स जब ट्विटर के थ्रू भेजते हैं डीएम करके यूट्यूब को, तो आपके पास में यूट्यूब सपोर्ट टीम का ईमेल आ जाता है और उसके बाद शुरू होता है आगे का जो प्रोसेस होता है वो जो आपको लिख के भेजते हैं कि thanks for reaching out to us, understand, ये सब चीज़ें जो हैं वो आपको भेजते हैं। और उसके बाद वो आपको सबसे पहले ट्राई करने के लिए बोलते हैं कि अपना ब्राउज़र जो है कैच और कुकीज़ क्लियर कीजिए, अकाउंट रिकवरी पेज पे जाइए और ये सब चीज़ें स्टेप बाय स्टेप वो आपको बताते हैं करने के लिए। हालांकि मैंने सब कुछ करके देखा और ये मैं आपको बता रहा हूँ उनका रिस्पॉन्स जो आया था वो एटीन्थ ऑफ अगस्त को आया था मॉर्निंग सिक्स थर्टी पे। और इतनी सारी जो चीज़ें उन्होंने बताई मुझे करने के लिए, इस पर से कुछ भी मतलब जितनी भी चीज़ें बताई उन्होंने यहाँ पर मैंने सब कुछ कर लिया, लेकिन मेरा ये कुछ हुआ नहीं। यानी मैंने यहाँ पर सब कुछ ब्राउजर ये सब सब कुछ क्लियर कर लिया, सब करने के बाद इंटर जीमेल एड्रेस दिया, सब कुछ किया, लेकिन हो ही नहीं रहा था। और रीज़न कि उन्होंने जो रिकवरी ईमेल आईडी था या जो मोबाइल नंबर था सब कुछ चेंज कर दिया था। और फिर उन्होंने बोला कि अगर ये नहीं होता है, उन्होंने लिख के दिया है यहाँ पे कि if the steps above don't work for you then file a follow up escalation claim. तो मैंने जो है फिर इस पर भी करके देखा कि गूगल अकाउंट जो स्पेशल अकाउंट रिकवरी पेज है इस पर भी किया, लेकिन यहाँ पर भी जो है कुछ भी नहीं हुआ। तो ये मेरा फॉलो अप जो है चलते रहा चलते रहा गूगल के साथ में, एटीन्थ की मॉर्निंग से लेके कल नाइट तक चला है। अब मैं आपको उनका एक फाइनल जो आउटकम है वो दिखाता हूँ कि उनका क्या आया था, जिसके बाद मेरा जो है चैनल वापस मुझे मिल गया, वो मैं आपको दिखाता हूँ। और जब आप जितनी भी प्रोवाइडेड इन्फॉर्मेशन सही दे देते हैं तो उसके पास आपको एक वो रीसेट का आपको इंफॉर्मेशन भेज देते हैं कि रीसेट और पासवर्ड, और यही आपकी खुशी होती है कि आप जो है अपना पासवर्ड रीसेट कर लेते हैं और आपका जो चैनल है और जो भी आपका डेटा है सब कुछ आपको मिल जाता है। और यहाँ पर मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ और मुझे मेरा चैनल जो है वापस मिल गया। तो इस तरह से मेरा चैनल मुझको मिल गया। मशक्क़त करनी पड़ी, ये तीन दिन जो है बिल्कुल खौफनाक रहे कि मिलेगा कि नहीं मिलेगा, और फाइनली मुझे मिल गया। तो लास्ट में आपको मैं इतना ज़रूर बोलना चाहता हूँ कि जो आपका लैपटॉप का कैमरा होता है या आपके मोबाइल का कोई भी होता है ना, अगर आपको लगता है कि कैमरा ऐसे पड़ा हुआ है और वो कुछ यूज़ नहीं हो रहा है, बंद पड़ा हुआ है, तो ऐसा नहीं है। अगर जो हैकर्स है ना वो उस कैमरे को भी ऑन करके आपके कमरे में क्या गतिविधि हो रही है, क्या चीज़ हो रहा है, वो भी देख सकते हैं। तो इसलिए हर चीज़ को सुरक्षित रखें और अगर लैपटॉप यूज़ नहीं हो रहा है तो उसको डाउन करके रख दें, क्योंकि वो कैमरा फिर भी यूज़ हो सकता है, कोई भी यूज़ कर सकता है। बिलीव नहीं होता है तो आप एक मूवी है स्नोडेन, वो देखना, नेटफ्लिक्स पे भी आपको मिल जाएगी। और कैसे हैकिंग और ये पूरी एक जो है मूवी टोटली बेस्ड है, मतलब रियल फैक्ट्स पे बेस्ड है, तो आप वो मूवी भी देख सकते हो। और कितना जो है आपका डेटा जो है सेफ नहीं है ये आपको पता लग जाएगा। और एक लेसन तो मुझे भी मिल गया है, तो इस तरह से आप ज़रूर अपने चैनल का और अपना जीमेल अकाउंट, बैंक अकाउंट का ज़रूर ध्यान रखें। और आई होप आपको ये वीडियो जो है ज़रूर पसंद आई होगी कि कैसे आप अपने आप चैनल को या अपना डेटा को आप सेव कर सकते हैं और सुरक्षित रख सकते हैं।
तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक जरूर करें, कमेंट करो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद।